हेलो फ्रंस इस गौतंप पांडे कमिंग अब इस रांड आप नेग्स रांड आप नियुज इंप्लिफाइट तो आज की वीडियो में बात करेंगे विपन सौप मास्ट इस्ट्रेक्शन एंड दियर दिलिवरी सिस्टम अमेंडमेंड मिल 2022 के बारे में तो फर्स्ट अब जरह देखते हैं कि अमेंडमेंड मिल 2022 नियुज में क्यों है देखे रेसेंटली लोग सबा में विपन्स ओप मास्ट इस्ट्रेक्शन इंड डियर डिलिवरी सिस्टम प्रोफिशन औफ अन्लॉफुल एक्टिविटी अमेंडमेंड मिल 2022 को इंट्रद्दू यू में हम समझेंगे कि कौन से Act के Amendment की बात की जा रही है और साथ ही साथ क्या क्या Amendment होने वाला उसको इसको भी डिसकर्स करेंगे और यह भी जानेंगे कि weapon of mass destruction क्या होता है जिसे WMD हम कहते हैं वो क्या होता है उसके विसे में भी discuss करेंगे तो चले शुरू करते हैं ज़रा समझते हैं कि किस यह जो बिल आया गया है किस में amend करने की बात करता है यह देखिए बिल amend करने की बात करता है the weapon of mass destruction and their delivery system provision of unlawful activity act 2005 means WMD के लिए हमारे पास एक था जो 2005 में हमारे पास बन चुका था कानून उसी में amend करने की बात कर रहा है बिल और यह बिल क्या-क्या क्या amend करने वाला है वो समझेंगे हैं इससे पहले जरा हम जो 2005 का act था उसको जरा समझ लेते हैं तब फड़ा आसान हो जाएगा हमारे लिए समझना कि क्या amendment की बात की जा रही है क्या कमिया थी इस कानून में जिसे अमेंड किया जाएगा देखे 2005 का जो एक्ट है रो प्रोप्रेट करता है अनलौफुल एक्टिविटी को यह अनलौफुल एक्टिविटी क्या है मिन्स ऐसी एक्टिविटी जिसे आप किसी डवलो एमडी को मैनुफेक्चर करते हैं ट्रांसपोर्ट करते हैं इन सारी चीज यहां पर बालोजिकव और केमिकल वेपन की उसको एक्सपोर्ट करना ट्रांसपोर्ट करना यह ट्रांसप्र करना उसको बयान करता है और सेक्टिविटी की नॉन स्टेट आक्टर को आप मान लिए ट्रांसफर करते हैं मान लिए किसी ट्रांसफर करते हैं तो यह offensive माना जाएगा गयर कानूनी माना जाएगा तो यह section 9 भी बहुत important है जो transfer को ban करता है देखें अगर कुछ important और देख लें जरह हम इसके section को section 11 यह export को ban करता है और इसका section 12 यह सबसे important है क्योंकि इसमें brokerage को ब्रोकरिंग को ban किया गया है जो weapons of mars destruction है उसे ब्रोकरिंग अगर आप करते हैं मान लिए कि कोई A person है कोई B person से WMD खरीदना चाहता है और C person इसमें बीच में इन दोनों के deal को आसान मनाता है तो वो ब्रोकरिंग का लाएगा तो इसके लिए यह भी ban करने की बात की गई है देखिए इसी section 12 में amend करने की बात करता है यह will introduce किया गया है इसी section 12 में amend करेगा तो क्या amend करेगा उसको भी समझेंगे उससे पहले जब हम इतनी दर रहे हम समझ गए क्या होता है उसको जरह समझते हैं कि यह weapon क्या है देखिए अगर weapon of mass destruction के हम बात करें तो कोई international law कहीं से भी कोई authoritative definition होता है ना ऐसा कोई definition नहीं international law में कहीं पे भी अगर in 2005 के act की भी अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी देखिए बस इतना कहा गया है विपन of mass destruction और biological, chemical और nuclear weapon है जिससे विपन जो biological है, chemical है, nuclear weapon है उन्हें mass destruction, weapon of mass destruction कहा जाएगा WMD कहा जाएगा देखिए यहाँ पर important यह है कि USA की government द्वारा एक definition दिया गया है इसमें कहा गया है कि WMD वैसे weapon होंगे जिनसे large scale पर people की death हो सकती है उसे WMD कहा जाएगा अगर आपको nuclear weapon यूज करते है तो उसे क्या होगा large scale पर people की death हो सकती है कोई chemical weapon यूज करते है या कोई biological weapon यूज करते है जैसे हाल पिलाल में आपने सुना होगा COVID-19 जो जिससे हम अभी भी देख रहे है pandemic है वो कहा जा रहा था कि ये कि एक biological weapon है जिसे चाइना ने बनाया है जिसे large scale पर mass destruction हो रहा है अगर ऐसा प्रमारित हो जाता है तो international जो भी जहां case वगरा चलेंगा वाने वोले दिनों हो सकता ऐसा हो बट ये अभी उसमें हम नहीं जाते हैं बट में कि क्या COVID-19 था या नहीं था biological weapon बट हमारे लिए समझना ज़रूरी हो जाता है ऐसे weapon जो कि large scale पर लोगों को destroy कर सकते हैं problem कर सकते हैं देट कर सकते हैं उन्हें WMD कहा जाता है अब बात करते हैं जरा हम जो amendment दिल लाया गया है उसके key features पे देखें जैसा कि हमने कहा कि प्रिबियस एक्ट था मर्टूथवन फाइब का उसके section 12 में amend करने की बात की गई है उसमें section 12 A एड किया जा रहा है तो यह section 12 A क्या कहता है इसको जरा समझते हैं जो amendment बिल लाया गया उसमें कहा गया है section 12 A इसमें कहा गया है no person sell finance any activity which is prohibited under this act means अभी तक क्या होता था कि स्रिफ हम transfer पे manufacturing पे transportation पे बैन था हमारा पट कहीं पे भी financing की बात नहीं किए थी कि पैसे कहां से आएंगे कहां से जाएंगे यह पैसे कहां से आएंगे इसकी बात चर्चा नहीं थे कहीं पर तब कहा गया है कि अगर आप कहीं से भी finance करता है कोई तो यह प्रोभिट होगा offensive माना जाएगा माल लिए कि किसी company ने एक्स company ने biological weapon कहीं से export कर लिया है import कर लिया है माल लिए यह आप ट्रांसफर कर रहे हैं तो उसमें किसी ना अगर WMD बना रही थी तो आप पे भी गयर कानुनी जो भी काम होंगे उसके लिए offensive लगाया जाएगा यहाँ पर आप यह नहीं कर सकते हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था कि फलाना company XYZ company WMD बना रही थे तो इसलिए mention किया गया है कि अगर आप directly और indirectly दोनों ही form में अगर आप फंडिंग करते हैं तब भी वह offensive माना जाएगा यह पॉइंट यहाँ पर समझना जुरूर है जो सेक्शन ट्वेल्ब एड किया रहा है अगर माल लिए कि अगर ऐसा किसी ने किया तो क्या होगा जैसे पहले एक्ट जो था उसमें सेक्शन 14 में ऐसा mention किया गया था जो तो हमाइब का एक्ट है कि अगर कोई इस तरह के काम करते हैं जिमाफुल एक्टिविटीज करता है मिन्स ट्रांस्पोरटेशन करता है मनूफेक्चरिंग करता है तो उसे मिनिमम फाइफ यह की होगी और मैक्सिमम क्या था लाइफ टाइम का इम्प्रिजमेंट हो सकता लाया जा रहा है उसमें कहा जा रहा है कि अगर आप finance करते हैं इस तरह की अनलॉफल activities में तो आपके जितने भी जो भी assets वगर होंगे उन्हें प्रीज कर लिया जाएगा सीज कर लिया जाएगा को ऐसे भी हो माली आपके under में हो या फिर आपके control में हो माली क्या होता जिनरली देखता होगा आपने या सुना होगा कि बहुत सारे जो लोग इस तरह की activities करते हैं वह अपने नाम पर कोई जो भी assets वगरा होते हैं उसे नहीं रखते हैं अपने नाम पर section 12a भी important हो जाता है और लाश्टली देखिए इसमें कहा गया है कि person को भी बैंड किया जा सकता है किसी person को अगर इस तरह की activity में वह involved होते हैं तो देखिए important इसलिए हो जाता है कि सवाल यह उट रहा था कि क्या government इस तरह कि जो amendment bill है current में क्यों लेकर रही है तो आप current समझ सक कि WMD को ban करती है जैसे कि आपका biological weapon convention हो गया यह chemical weapon convention हो गया NPT हो गया इन सारे चीजों का क्या signatory है तो ऐसी situation में इंडिया के लिए इन सारे चीजों को ratify करने के लिए truth on fight में act लाय गया था और उसी को जो international obligation है हमारा WMD से related उसे और ज्यादा strengthen करने के लिए government यह amendment में लेकर तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा थैंक्स पर वाचिंग करेंट affairs by forum IAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspectives last year we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes